दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपकी केवीएस की तैयारी बढ़िया चल रही होगी। लगातार मैं आप वीडियो देख सकते हैं, डेली मैं टास्क दे रहा हूँ, उसका आज DAY-7 है। है तो ये डे नाइन या डे टेन, मैं जान के बीच बीच में गैप कर रहा हूँ कि इनकेस अगर आपका कुछ छूटा हुआ है तो वो भी आप कंप्लीट कर लीजिए, थोड़ा प्रैक्टिस भी कर लीजिए। और क्योंकि हमारा पूरा जो है प्लान वो कंट्रोल में है। और आज देखिए DAY-7 का हमारा प्लान होगा और वो क्या है, एनईपी वाला सेक्शन। क्या है DAY-7 और हमारे बुक के हिसाब से वो ई वन है। सिलेबस में जैसा कि आप जानते हैं कि ई एक पोर्शन है जो कि पर्सपेक्टिव इन एजुकेशन है पेडागोजी में। तो इसमें ये वाला हमने दो पार्ट में बांटा था हमारे बुक में, ई वन और ई टू में। तो ये, ये वाला जो सिलेबस का पोर्शन है वो आपका आज का टास्क है। अगर आपने कंप्लीट नहीं किया है तो DAY-7 का टास्क आपका ये है। और Hindi मीडियम में भी देख लीजिए, वही शिक्षा में परिप्रेक्ष्य, उसके अंतर्गत ये वाला पोर्शन आ जाएगा। ठीक है, तो क्या है पूरा डिटेल में देख लीजिए। सिलेबस तो आपको पता ही है और यहाँ पे क्लियरली किताब में मेंशन भी है ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं हो। और Hindi मीडियम वाले बुक में भी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। तो ठीक है, तो इसमें क्या है बेसिकली कि इसमें देखिए कुछ चीज़ें जो हैं, जैसे कि इनका early childhood care and education है और जो अपना एफ एल एन है, ये सब चीज़ें और कॉम्पिटेंसी बेस्ड लर्निंग एजुकेशन है या एक्सपीरियंशियल लर्निंग है, ये सब चीज़ें ना पहले भी इन्होंने दे रखा है, है ना, बी वाले सेक्शन में। तो उसको इस यहाँ पर आपको बहुत बेहतरीन तरीके से एनईपी में, बस एनईपी दो हज़ार बीस देके ये सब लिखा हुआ है, लेकिन एनईपी को मुझे लगा कि पूरा डिटेल में आपको पढ़ना जरूरी है। तो जितनी भी इसकी चीज़ें जरूरी चीज़ें हैं तो इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ कि पहले तो बेसिक में आपको जो भी एनईपी का के लिए जो सबसे पहला वाला पोर्शन है, शिक्षा के लक्ष्य को प्राप्त करने में विद्यालय की भूमिका, वो वाला पोर्शन तो वो आपको बढ़िया से पढ़ लेना है कि किस प्रकार से स्कूल जो है क्या कैसे कैसे अलग-अलग रूप में काम करता है, जैसे एक ऑर्गेनाइजेशन के रूप में और एक नौकरशाही के रूप में और एक सामाजिक और राजनीतिक संगठन के रूप में, ये सब अलग-अलग एरियाज हैं जिसमें कि स्कूल काम करता है, एक प्रणाली के रूप में, सिस्टम जिसको बोलते हैं, एक सामाजिक प्रणाली के रूप में। और उसके बाद कुछ बेसिक चीजें हैं जो आपको देखना है। उसके बाद आपका शुरू होता है मेन एनईपी, है ना, जो इनका पूरा सिलेबस है। उसमें कुछ चीजें जो इसमें डायरेक्ट नहीं लिखी हुई है, लेकिन, लेकिन वो एनईपी में पूछा जाएगा। तो पहले तो जहां पे जरूरत है पिक्चराइजेशन भी किया गया है, तो आप देख सकते हैं क्या नया जो एनईपी का पैटर्न है five plus three plus three plus four, उसको लिखा भी गया है और थोड़ा सा उसकी आपको बेसिक जो है कंप्लीट डिटेल भी दी गई है। उसके बाद आ जाता है हमारा स्कूली शिक्षा। तो स्कूल के कार्यक्रम का, करिकुलम का कैसे पुनर्गठन हुआ है वो है, और जो अपना चाइल्डहुड केयर है, हालांकि ये पहले भी दिया हुआ है लेकिन यहाँ पर भी आपको समराइज किया गया है जिससे कि आपको एक लिंक बन जाए, ठीक है। हालांकि बी सेक्शन में इसको ज़्यादा डिटेल में आपको दिया हुआ है ऑलरेडी। तो ये सब पूरा आपको पढ़ना है और इसी में से क्वेश्चन आएंगे। वही मूलभूत साक्षरता और अंकज्ञान प्राप्त करना जो आपका फाउंडेशनल लर्निंग है उससे जुड़ी हुई चीज़ें हैं। फिर उसके बाद ये सार्वभौमिक कवरेज और समावेश सुनिश्चित करना, आप सिलेबस देखिएगा तो एग्जैक्टली आपको ये कंप्लीटली चीज़ें जो है उसमें है। करिकुलम के कंटेंट में सुधार और कुछ विशेष चीज़ जो कमेटी के द्वारा कही गई है उसको भी मेंशन किया गया है। जो डायरेक्शन का मीडियम है उसके बारे में चर्चा की गई है। उसके बाद अपना एक एक पॉइंट अपने आप में एक चैप्टर है बेसिकली, तो आपके हिसाब से यहाँ पर दी गई है। जैसे विद्यार्थी का मूल्यांकन वो भी यहाँ पर है आपको, और उसके साथ साथ जो टीचर्स का प्रशिक्षण और प्रबंधन है इसके बारे में जो भी कहा गया है वो आपको निश्चित रूप से यहाँ पर पढ़ लेना है। और स्कूलों में सुशासन कैसे होना चाहिए वो है, स्कूलों का रेगुलेशन कैसा होना चाहिए। उसके बाद हाई एजुकेशन जो है उसमें क्या-क्या चीज़ है, जैसे जीआर की कंसेप्ट थी या संस्थान का जो पुनर्गठन है या जो आपका, अ, क्या कहिएगा मल्टी डिसिप्लिनरी शिक्षा जो होती है और जो रेगुलेटरी संरचना है, अनुसंधान, अनुसंधान में सुधार है, विदेशी विश्वविद्यालय है, ये आपको कंप्लीट कर लेना है। और व्यावसायिक शिक्षा, ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है जो नया ऐड हुआ है। अन्य सुझाव जो भी है उन सबको भी, चाहे वो वित्त पोषण की बात करें, प्रौढ़ शिक्षा की बात करें, शिक्षा में टेक्नोलॉजी या डिजिटल शिक्षा की बात करें, ये कर लेना है। और क्योंकि एनईपी बहुत हॉट टॉपिक है तो पर्याप्त मात्रा में इसमें आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे बुक में, तो उसको भी आपको पूरी तरीके से कंप्लीट कर लेना है। तो चाहे आप पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी जिसमें भी कर रहे हो, एक से एक बेसिक से लेके आप देखिएगा हर लेवल के क्वेश्चंस यहाँ पर दिए गए हैं, ताकि कोई भी तरह का क्वेश्चन आपसे मिस ना हो। बस आप इन सबको अच्छे से कर लेंगे तो हो जाएगा, करना बहुत जरूरी है। देखिए हर तरह के क्वेश्चंस आपको मेंशन किए गए हैं, ये टॉपिक्स थोड़ा ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं तो उस हिसाब से आपको दिया गया है। जहाँ पर जैसे इस सब तरह का भी क्वेश्चन आपको पूछता है ऑप्शनल करके, तो वो सब भी आपको यहाँ पर दिए हुए हैं। हर क्वेश्चन को आपको ध्यान देके करना है, अच्छे से करना है। और आप देख लीजिए एक एक करके चीज़ों को कितना बेहतरीन तरीके से आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, क्वेश्चन कर सकते हैं। एक बार चैप्टर पढ़ लीजिएगा तो क्वेश्चन बनाना आसान हो जाएगा। तो ये आपका रहा जो एनईपी 2020 के अकॉर्डिंग है ये। अब देखिएगा जो हमारा DAY-7 के बाद जो आगे है वो अब आपको वही पुरानी चीज है जो सीटेड वाला है, इसलिए हमने इसको डे 8 9 डे 9 डे 10 में रखा है, ताकि आपको अब आगे जो चीजें हैं वो लास्ट मोमेंट में आसानी से कर लिया जाए। तो जिन लोगों ने डे 1 से DAY-7 तक कर लिया है, जैसे मैंने देखिए पहले दिन यहाँ पे ऐसे करके लगाया था, यही मेन आपका नया है, ये आपने कर लिया और बढ़िया से चीजें हो जाएगी। तो ऑल the best, सब लोग पढ़ाई करिए। जिनके पास बुक है, अभी भी जिनके पास बुक नहीं है वो ऑर्डर करके इसको 5-7 दिन में अपना टारगेट पूरा कर सकते हैं। Thank you very much.